दोस्तों आज किस वीडियो में आपको जगवार कंपनी का बेसिन टाइबेटर फिटिंग करने का तरीका बताने जा रहा हूं तो वीडियो बहुत ही इंटरस्टिंग है वीडियो को पूरा लोग देखें दोस्तों आप देख सकते हैं यह जगवार कंपनी का देशिन डाइबेटर है और इसमें इसका प्राइज निखा हुआ है करीब इसका प्राइज आपको 24-2500 में बिल जाएगा और निचे मैं लिंक दूंगा इसके आप पर्चेस कर सकते हैं दोस्तों चल्श पर्चेसा यह दों एंटी है यहां लगेंगे सब्सक्राइज देख सकते हैं यह डाइबेटर है यह बैसिन डइवेटर है अंदर बेलेंक इन इन चे यह फेटी होगा और इसमें दोंप्वेंट है इसमें इंटीय लगेगें इधर यह ठंडा ए अधर्ट वा झाल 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 दोस्तों दोनों यहाँ पे MTA हमारा फीट हो चुका है अब इसको हम लोग जा रहे हैं बात्रूम में इस्ट्रोलेशन करने जा रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हैं यह मिनिमम मेक्सिमन हैं यहाँ पे आपको दो पाइप नजर आ रहा है यह ठंडा और गरम CPBC का पाइपलाइन है दोनों पाइप नीचे ठंडा उपर गरम है इसमें यह डाबेटर को फीट करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं यह जो वाल है कभी मेजर्मेंट कर ले रहे हैं उसके बाद में इस टेबिटर को फीट करेंगे उसके बाद में आपको लाश्ट में बताऊंगा कि इसका मिनिमम मेक्सिमम कैसे देख जाता है बहुत जगह इसे होता है कि अंदर हो जाता है दोस्तों जब यहां पे प्लास्टरर नोजेगा उसके बार यहां पर टाइस लगेगा तो यहां पर काउंटर भी यहां पर这么 designed लगा रहे होग। मतलब Could नी चे बनता है वह मार्बल का कंटर बनता है उसी कपर मेतो आंज़ा रहे हो अप्रत तो इस डाइबेटर का हाइट रख रहे हैं वह 42 में रख रहे हैं मतलब जमीन से हीट nós 42 इंची में उसको रख रहे हैं बाद में जब którą पर टाइस मारबार लगें region of 4 का चाली इस Works &hell क्रॉड इन गहां पर और यहां प्र एक कांटर बने हम लोग पूरा लेबल हम लोग करना हो इसको सel remo को फीट करना है उसके बादने में पूरा यहां पर सेमेंट यहां मिलो छांब इक और करना है अभी सब्सक्राइब और अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल के लिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सकते हैं तब ही मेजरमेंट करके हम सारा फीटिंग जो है इसका अभी फूरा कंप्लीट कर रहे हैं इधर जो आप देख सकते हैं लेप साइड में हम लोग पाइप लगाया है इसको जोल रहे है जो एक लिए एँख लगाया है I love these we haven't played No I don't want no rest Echoing around these walls Fighting to create a song I don't wanna miss a beat And the line on We'll go Through the wastelands, through the highways साथ किया थे लिएबर बीके अहले हैं झोपी देख सकते हैं यहां पे पूरा ड्याबेटर लग चुका है और अभी यहां पेद लेबल भी हम लोग कर रहे हैं यह वाटर लेबल रहें ले बाहर रखे इसको हम लोग कितने इंची बाहर रखे वो भी मैं आपको दिखा देता हूं इस डाइबेटर को हम लोग करीब देड़ इंची यहां इसको रखे हम लोग जब यहां पर प्लास्टर होगा तो यहां पर मतलब डाइबेटर जो होता है उसमें मैंनीमा मैक्सीमम दो उसे हम लोग बात किये थे तो वह बोला कि लगभग एक इंची का प्लास्टर यहां पर दीवाल पर चड़ेगा उसके बाद में जो मारबल नहीं टाइल से लगता है दीवाल में टाइल जो लगेगा वह आधा इंची की लगभग होगा तो इसको हम लोग देड़ इंची लगभग है यहां पर मेंनीमट में लिखा हुआ है डाइबेटर में लोग देड़ इंची इसका लास्ट टोफ है उसको हम लोग देड़ इंची लगभग रख रहे हैं इससे यह होगा कि डाइबेटर जो होगा यह प्लास्टर होगा उसके बाद 20 लगएगा तो यह मतलब बराबर में आ जाएगा और जो इसका बाहर का मतलब जो हैंडल पार्ट होता है उपर का जो कभर होता है वो असानी सिहां पर लग जाए कोई प्रोल्बम नहीं आए इसलिए हम लोग इसको मिला के मैनिमम और बेक्सिमम दोनों चीज़ को मिला के अच्छे तरीके से रख रह को पर बाबर में इसलिए आप इसको पहले मैनिमम और मैक्सिमम आप देख सकते हैं अगर प्लाश्टर हो जाय तो इसमें भी आप देख सकते हैं यई एक इन्ची बाहर रखे और प्लास्टर नहीं यह तो आप देशी का लगँ है अप डीबेटर को रख सकते होरहा है यहाँ मिस्तरी है और प्लास्टर मिस्तरी होरा सेम भी यह पे हम लोग कांथ किहें उसे नंडर possessed लिए यहाँ अग्राहु ऐ वाई सबसे थार उचड़ी आबर बार बोर्तन कीशेटी साओब प्रिया ज לבब चैसे जिक चाई सूगोजाइ सब्सेटी mold कीशी ऑल्ग तरै कीशे ऑन। सबसे डब से सिर्चे कीश vite जाँ गल्या सबसे हो है लोघ सेस्टा है दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हुआ कुछ सीखने को जरूर मिला हुआ तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में अगर आप हमारे चैनल पर नहे हैं तो चैनल कलिए सब्सक्राइब और बेल आइक प्रेस और वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे जै हिं मी हैं करो कुछ समार के नौर के लाइक अभाल के यहाईं श्यू इस हैं अब्सक्शाएब नहें एक नवार को आचिक अह फो जो साल मुझ प्रेस प्ला नहें हरा दोड़ियो ब्री कि अच्छार को एक में व्वार को इसितिए हो वे सब्सक्ति यहाई श्म के यहाई आख व